इस वक्त मैं उमेश यादव जी के घर पर मौजूद हूँ, जो गांव है रहड़िया। रहड़िया ऐसा गांव है जो सबके नज़र में है। इस गांव में किस तरह से क्या-क्या हुआ है, लेकिन हम इनसे जो सवाल करेंगे प्रेम कहानी पर नहीं सवाल करेंगे वो जो इनको न्याय दिलाएगा। यह पीड़ित परिवार कई महीनों से दर दर भटक रहे हैं, लेकिन अब तक इस पीड़ित परिवार को न्याय नहीं मिला है। न्याय की कड़ी में इनसे जानते हैं। उमेश जी, छोटू का केस कहाँ पहुँचा?
जी। देखिए, केस जो है उसमें नौ आदमी का नाम जब था।
कौन कौन नौ लोग हैं वो?
उसमें है धीरेन्द्र यादव, उसका आरती का पिताजी हुआ, और रविकांत आरती का भाई हुआ, शशिकांत उनका भाई हुआ, और रूबी देवी इनका भाभी हुआ, और पवन यादव जीजाजी हुआ, मिथिलेश यादव जीजाजी हुआ, और चंदन यादव रविकांत का साला हुआ, उनका भाई का।
वो कौन हुए? हम्म। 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 हम्म।
सात आदमी का नाम पहले एफ आई आर में दर्ज किए थे हम।
हम्म।
इसके बाद दो आदमी जो मेन साजिश करता था उन्हीं की बात पर ऐसा धीरेन्द्र यादव किया है।
हम्म। हम्म।
उसमें था अरुण यादव और निर्भय यादव, ये दोनों को अलग से हम जोड़े थे प्रोटेस्ट में और बयान में है, जो जो चौंसठ का बयान हुआ था।
हम्म। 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 हम्म।
ये दोनों, यही दोनों साजिश करता है शुरू से, इसी के बात पर धीरेन्द्र यादव ने ऐसा हत्या किया है।
हम्म। हम्म। केस कहाँ तक पहुँचा?
केस इसमें सात आदमी का नाम यहाँ जो अररिया में, Araria court में बेल फाइल किया था वो रिजेक्ट हुआ।
हम्म। अच्छा।
और आठवां में छः तारीख को एक आदमी का बहस है अरुण यादव का, वो आरती का भाभी का मौसियत भाई है।
वो कौन हुए? अच्छा।
और चार आदमी का बेल फाइल जो यहाँ रिजेक्ट हुआ है, तो उनका पटना में हाई कोर्ट में फाइल किया है बेल।
हम्म। अच्छा, सात लोगों का बेल पिटीशन फाइल किया Araria court में, रिजेक्ट हो गया।
हाँ, वो रिजेक्ट रिजेक्ट हुआ।
फिर चार लोगों ने फिर फाइल किया पटना में, वो पटना में भी चल रहा है।
पटना, पटना में जी, पटना में अभी नंबर में नहीं आए हैं।
हाँ हाँ।
हाँ।
अच्छा, अभी नौ लोग जेल में अभी है।
जी जी जी।
हाँ। अच्छा उमेश यादव जी, इतनी बड़ी घटना घटी है आपके घर में, और क्या लगता है इसमें जो नौ लोग हैं, क्या सभी लोग मुख्य आरोपी हैं?
जी। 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 जी, हम अपने आँखों से देखा हूँ नवो आदमी को जिस घर में हत्या किया था, रूम के अंदर में नवो आदमी थे, सब मिल करके जो है हत्या किया है।
हम्म। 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 अच्छा, आपने अपने आंखों से देखा, आप खुद गवाह इस केस में हैं।
जी, मैं अपने आँखों कि इस खुद गवाह हूँ मैं।
हम्म।
मेरे सामने में वो लोग लात से मार रहा था, मुक्का से मार रहा था, मुंगरा से मार रहा था, कोई रड से मार रहा था और चिल्ला रहा था वो।
हम्म। हम्म।
जब हम गए, हम बहुत विनती करने लगे, देखिए मेरा बेटा को छोड़ दीजिए, हम आ गए हैं, जो कहना है जो हमको कहिए, हम ही को मार दीजिए, उनको छोड़ दीजिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो लोग हमारा बात नहीं माने। मेरा आवाज़ सुनते हुए छोटू हमको आवाज़ लगाने लगे, पप्पा हमको पानी पिलाओ। लेकिन बहुत विनती किए, वो लोग पानी नहीं पिलाने दिया हमको।
अच्छा उमेश जी, आ, नौ लोगों का परिवार भी है, तो किसी को माफ़ भी करेंगे आप?
हम किसी को नहीं माफ़ करेंगे क्योंकि सब मेरा बेटा को सब मिल करके हत्या किया है।
अच्छा,
हम किसी को माफ़ नहीं करेंगे क्योंकि सब हत्यारा है मेरा बेटा को। बहुत बेर हम ही सब मारे हैं, नाखून भी नाखून खींच लिया था उनको, पैसा पिलाया था मार मार के।
सवाल उठता सवाल उठता है सवाल यह उठता है कि लोगों का कहना है जो मेन आरोपी है उसको सजा मिले, बाकी को छोड़ दे, क्योंकि परिवार तबाह हो रहा है।
जी नहीं, सब मिल करके हत्या किया है, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। हम हम प्रशासन से या सरकार से मांग करते हैं नवो हत्यारा है उनको नवों को सजा होना चाहिए। अगर इसको सजा नहीं देता है तो फिर बार बार ऐसे घटना होते रहेगा, क्योंकि हत्यारा को अगर सजा नहीं होगा तो बार बार घटना होते रहेगा।
हम्म,
बिहार में तो ऐसा हो रहा है।
हम्म।
पवन को कि देखिए इतना मार मारने पर ये नहीं मरा, इनको बिजली का करंट लगा दो तब ये मर जाएगा। निर्भय के कहने पर पवन ने करंट लगाया है उनको, छोटू को, और मेरे आंखों के सामने मैं तड़प के रह गया, कहते रह गए, लेकिन वो लोग बात नहीं माने, करंट लगा दिया।
यह देख सकते हैं इस पिता का दर्द, आज भी इनका दर्द कम नहीं हुआ है। इसी दर्द को कम करने के लिए इन्होंने अपने मंझले बेटे मनु यादव से AartiKiShadi करवाए हैं। तरह तरह के सवाल गांव में उठने लगे हैं, तब इन्होंने कदम उठाया। ये चाहते हैं सिर्फ न्याय, ये चाहते हैं कि नौ लोगों को सजा दिलाना। आने वाला वक्त बताएगा कि नौ लोगों को क्या सजा मिलती है, लेकिन इस पिता का पुकार और गुहार हमेशा रहेगा, नौवों को कड़ी से कड़ी सजा हो, ताकि इस तरह का कुकर्म कुकृत फिर से ना हो।
इतना हम भटक रहे हैं, सबसे विनती कर रहे हैं, सब आज तक कोई मीडिया को हम आदर अनादर नहीं किए हैं, सबको आ, मतलब यहाँ आदर किए हैं, कुर्सी देते हैं बैठने के लिए, पानी पिलाते हैं, और तब यहाँ से इंटरव्यू ले ले करके जा कर के उल्टा चलाता है हमारे।
अच्छा, वो मीडिया वाले नहीं हैं, वो नशेरी गंजेरी तुच्छ टाइप के पत्रकार हैं जो यहाँ पर आकर इन्हें बदनाम करते हैं। अरे शर्म करो, इस पिता का दर्द देखो। आपके भी घर में पिता होंगे, क्या आप इस तरह बर्ताव करते हैं? पिता जब चिक चिक के कह रहा है कि हमने अपने आंखों से देखा है मरते हुए अपने बेटे को, क्या आपने कभी देखा किसी को मरते हुए? इन्होंने देखा है। इनसे आके उल्टा पुल्टा सवाल करते हैं और उल्टा पुल्टा खबर चलाते हैं। कुछ नहीं होने वाला, इनका केस कोर्ट में है, आपके कहने से ना कहने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। उमेश यादव जी हिम्मत रखिए, हम आपके साथ हैं, जनता आपके साथ है, कोई आपको बदनाम नहीं करेगा। सच Janmanch के माध्यम से दर्शकों तक पहुंच रहा है। एक पिता का बलिदान लोग समझ नहीं सकता है, इस पिता ने कितना बड़ा बलिदान दिया है। एक तो अपना बेटा खोया,
आज हम हम अपना बेटा खोए हैं, तब हम उस अपराधी को, लड़की को अपना घर में रख करके अपना बेटा से शादी कर दिए हम।
और सोचिए क्या बीत रहा होगा।
देखिए,
अपराधी घर के बेटी को अपना घर का बहू बनाए हैं। ये अपने आप में एक ऐतिहासिक घटना है, अपने आप में एक ऐतिहासिक संदेश है जो आप तक पहुंच रहा है। ऐतिहासिक संदेश इस घर से निकल रहा है। एक अपराधी घर के बेटी को अपने घर का ये बहू बना लिए हैं।
आप लोग आप लोग देखे होंगे कि आज तक ऐसा कहीं नहीं हुआ है, वो काम हम किए हैं, इसलिए आप लोग हमको बुरा मत मानिए, हम अच्छा काम किए हैं।
और लोग बुरा कोई नहीं मान रहा है अंकल, जो लोग आपको समझते हैं, आपके परिवार को समझते हैं, वो आपको सपोर्ट कर रहे हैं। कुछ तुच्छ टाइप के लोग हैं, ओछी मानसिकता के लोग हैं, जो आपके बदनाम करके, आपको बदनाम करके अपना रोटियां सेक रहे हैं।
देखिए, जो भी आते हैं इंटरव्यू लेने के लिए, आरती से भी गलत गलत इंटरव्यू लेते हैं कि आप काहे शादी किए, क्यों किए शादी। देखिए इस बात का जवाब है, वो लड़की है, मेरे घर का इज्जत है, उनको ऐसा सवाल नहीं करना चाहिए। लेकिन हम अभी बोल रहे हैं, हम किसी आप मीडिया में हम इंटरव्यू नहीं लेने देंगे आरती से, और नहीं हम देंगे, कुछ नहीं देंगे हम।
इनका आखिरी इंटरव्यू चल रहा है।
हम थक चुके हैं, हम बहुत मतलब हमारे कीचड़ को उछाल दिए, हमारी इज्जत को। हम उनसे विनती करते हैं, हम किसी को बैठ अब नहीं देंगे।
आप जो अपना बयान आप सीधे कोर्ट में दीजिएगा, आपका फैसला जज साहब सुनाएंगे।
जी।
ये तुच्छ टाइप के दो कोड़ी के पत्रकार नहीं सुनाएंगे जो दो सौ रुपए के माइक लेकर यहाँ पर पहुंच जाते हैं रहड़िया गांव, इन्हें बदनाम करने वाले ये जो पत्रकार कहलाते हैं, शर्म करो, डूब मरो कहीं जाकर।
आप अरे पत्रकार का दायित्व होता है कि सच्चा वीडियो बनाना, सच्चा दिखाना और दूर तक फैलाना, लेकिन ये कचरा फैलाने का मीडिया का काम नहीं है।
आज के तारीख में रहड़िया गांव को बदनाम किया जा रहा है।
सब कह रहे हैं, सब कह रहे हैं कि इसे मीडिया का चौथा स्तंभ है, लेकिन यही उल्टा पुल्टा।
ये मीडिया नहीं है चचा, ये मीडिया नहीं है, ये लोग चोला पहन के मीडिया बन गया है, ठीक है।
जी।
कहीं से एक पत्रकार का गुण नहीं है, इन लोगों के पास डिग्री भी नहीं है। सिर्फ ये लोग बिहार को बदनाम करने के लिए, अपना जेबी को गर्म करने के लिए, पैसा कमाने के लिए किसी का बेटी के इज्जत उड़ा सकता है। ये लोग अपना घर में जाके देखिए कि आपका बहू बेटी क्या कर रही है, जाके झांकिए, तब किसी के बहू बेटी के ऊपर सवाल उठाइएगा। आरती ने क्या किया नहीं किया, आरती का निजी फैसला हो सकता है। ये जो किए हैं इनका अपना फैसला है, क्योंकि इनको अपने केस को मजबूत करना है, इन्हें केस जीतना है, क्योंकि इन्होंने अपने आंखों से देखा अपने बेटे को मरते हुए, इन्हें न्याय चाहिए। इनकी दर्द, इनकी वेदना यही समझ सकते हैं, क्योंकि अपने आंखों से देखे नौ लोगों को हत्या करते हुए। इसलिए अभी तक वो कह रहे हैं कि हम नौ लोगों को सजा दिलवाएंगे, हमको वो किसी को माफ नहीं करना है। जब हम चिल्ला रहे थे, गिड़गिड़ा रहे थे, हाथ जोड़ रहे थे कि छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, लेकिन किसी ने नहीं सुना, कोई नहीं छोड़ा, तो अब ये क्यों छोड़ेंगे? अगर उस समय ये लोग मान गए होते तो यह पिता आज ये दिन नहीं देख रहा होता, ये कुछ और कहानी होता। लेकिन क्या हुआ, इनकी बात को सुना नहीं सुना, तो ये क्यों मुकरेंगे, क्यों वापस हो जाएंगे? सजा तो दिलाएंगे ही।
जुड़े रहिए, आपको अपडेट मिलता रहेगा। धन्यवाद आपका।
राजनंदिनी ज्वेलर्स, जहां है हॉलमार्क ज्वेलरी, सोने और चांदी के गहने। आपके लिए हम लाए हैं ट्रेडिशनल ज्वेलरी के साथ साथ आधुनिक डिजाइन के बेहतरीन आभूषण। बीआईएस द्वारा प्रमाणित हॉलमार्क गहने होलसेल रेट में खुदरा खरीदें। Rajnandini jewellers, Johari complex, Bakarganj, Axis bank ATM के सामने, पटना।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।